false ceiling बनाने वाले हो? ऑफ कोर्स बनाने वाले हो, तभी तो ये वीडियो को देख रहे हो। आज ऐसी वुडन false ceiling बताऊंगा जिसको ना टर्माइट से, ना मॉइस्चर से और ना ही फायर से कोई भी दिक्कत नहीं होगी। प्लस आपके रूम की हाइट भी कम नहीं होगी और साथ में आप इसमें कोई भी टाइप की लाइट लगा सकते हो, प्रोफाइल लाइट हो, पैनल लाइट हो, सीओबी लाइट हो, जिससे आपका रूम बहुत ही ज्यादा लग्जूरियस लगने लगेगा। ऐसी सच में कोई wooden ceiling है भी? यस, ये है Infratop soffit panels by Vox. Market में आजकल पॉलीमर प्लैंक्स आ गए जो एक्चुअल वुड को 100% रेप्लिकेट कर देते हैं, वो भी बिना कोई wooden ceiling के प्रॉब्लम के। नॉर्मल वुडन false ceiling को मेंटेन करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। प्लस लगाते वक्त पॉलिश सेलेक्ट कर रहे हो तो ये समझ नहीं आता सही होगा नहीं होगा, स्टेन तो नहीं लग जाएगा, खराब तो नहीं दिखेगी। बट पॉलीमर प्लैंक्स को मेंटेन करने में 0 रुपीज लगते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें ना पॉलिश करनी, ना पेंट करना, ना पुट्टी करनी, ना क्रैक आएगा, कुछ भी नहीं, 0 रुपीज ही लगेगा एक बार लगाने के बाद। उसके बाद हम समझेंगे कि इसको अलग अलग डिजाइन में, अलग अलग स्पेसेस में कैसे यूज कर सकते हो, बेडरूम में, लिविंग रूम में, ऑफिस में, शॉप्स में, हर जगह। और साथ में आखिरी में डिटेल कंपैरिजन दूंगा कॉस्टिंग का, कौन सी वुडन false ceiling में कितना पैसा लगता है, नॉर्मल पीओपी जिप्सम में कितना लगता है, तो आप एक सही एजुकेटिव डिसीजन ले पाओगे अपनी हाईलाइटिंग false ceiling के लिए। अब बहुत आराम और तसल्ली से समझते हैं वुडन false ceiling बनाने के ऑप्शन क्या क्या है। और सबसे पहला ऑप्शन है of course wooden false ceiling है तो वुड, बट आजकल इसको कोई लगाना नहीं चाहता। क्यों नहीं लगाना चाहता? एक तो बहुत कम अवेलेबिलिटी है, और है तो वो इतनी महंगी है कि एक 10 बाय 10 के रूम में भी लाखों रुपए से ज्यादा वुडन एक्चुअल false ceiling लगाने में लग जाएगा, जो कि कोई उतना खर्चा करना नहीं चाहता है। प्लस इसकी मेंटेनेंस, टर्माइट इशू, ये सब बने रहते हैं। इसका अल्टरनेटिव आया प्लाईवुड बेस लेके आप उसमें लैमिनेट या विनियर लगा सकते हो। इसको आप वुडन false ceiling से रेप्लिकेट तो कर सकते हो, बट इसमें भी वुडन की जो परेशानियां हैं जैसे कि टर्माइट हो गया, प्लस विनियर अगर आप लगा रहे हो तो पॉलिशिंग का कचर कचर, मतलब वो बहुत ज्यादा लेबर ओरिएंटेड है। आपने कुछ और पॉलिश पसंद किया, लेबर ने कुछ और कर दिया, आउटकम आपके हाथ में नहीं है। और तीसरा ऑप्शन आ जाता है वॉलपेपर लगा लेना, जिप्सम false ceiling करके वुडन वॉलपेपर लगा लेना। उसको लगाने से अच्छा तो मैं बोलता हूँ false ceiling ही मत कराना, वो इतना घटिया लगता है। अब अगला ऑप्शन पॉलीमर प्लैंक्स। इसमें आपको 2 ग्रेड के प्लैंक्स मिलते हैं। ये बहुत हद तक आपकी वुडन false ceiling को रेप्लिकेट तो कर देते हैं, बट आपको सिलेक्शन के टाइम बहुत ज्यादा ध्यान रखना है। पहला ऑप्शन है लोकल ग्रेड पीवीसी प्लैंक, जो कि ये मेरे हाथ में है। ये लोकल ग्रेड पीवीसी प्लैंक है। ये साइड से आपको ऐसा दिखेगा, हॉलो रहेगा, बीच में स्पेस रहेगी। इसको भी बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए। रीजन बताऊं, ये रीजन, ये पूरा का पूरा एक बार में टूट जाता है, इस पे कोई स्ट्रेंथ नहीं बचती है, कोई काम का नहीं है ये लॉन्ग रन में। प्लस अगर आप एक्सटीरियर में लगा देते हो तो फेड हो जाता है। तो कोई बोलता है कि भैया मैं वुडन शेड में आपको पीवीसी प्लैंक लगा दूंगा और वो अच्छा लगेगा, तो ये ध्यान रख लेना कि वो कौन से ग्रेड का, लोकल ग्रेड का है कि नहीं है।
इसलिए यहाँ आपको ऐसा प्लैंक लगाना है जो लॉन्ग लास्टिंग और हाई ग्रेड पॉलीमर से बना हो।
जैसे कि ये प्लैंक मेरे हाथ में आप देख रहे हो, मैं इसको बेंड कर रहा हूँ, उसको भी बेंड किया था, इसको भी बेंड कर रहा हूँ, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आ रही, आराम से बेंडेबल है। प्लस ये इंटरलॉक जॉइनरी के साथ आते हैं तो लॉक हो जाता है। और आप वो प्लैंक को देखो, इस प्लैंक को देखो, इसमें बिल्कुल वुडन ग्रेन्स एक्चुअली रेप्लिकेट कर रहे हैं। और ये दूसरा सैंपल मेरे हाथ में, दोनों सैंपल को एक महीना हो गया, ये सैंपल को कितना गंदा है और ये सैंपल अभी भी वैसा ही है। Maintenance easy to clean maintain है, बहुत आसानी से साफ हो जाता है। हाई ग्रेड ये जो पैनल जो मेरे हाथ में था that is from VOX का सॉफिट ceiling पैनल्स, बहुत ही ज्यादा अच्छा ऑप्शन है। इसको हम आगे और एक्सप्लोर करेंगे, इसकी डिटेल्स में जाएंगे तो आप सही डिसीजन ले पाओगे अपनी false ceiling के लिए। तो आप इनको अपने बाथरूम में हो गया, बालकनी में हो गया, फिर कोई भी वाटर इंटेंसिव एरिया जहां पे भाप उड़ती है, पानी आता है, कुछ भी होता है, वहां पे आप लगा सकते हो, कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। दूसरी बात, ये आपके पूरे फायर रिटार्डेंट है, तो जैसे आप ऑफिस स्पेसेस बना रहे हो, शॉप्स बना रहे हो, मॉल्स में ऐसी जगह लगा रहे हो जहां पे फायर रिटार्डेंट मटेरियल लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वहां भी आप इनको लगा सकते हो। अब मेरे को नहीं लगता पॉलीमर मटेरियल को अभी तक दीमक खाना चालू किया है, इसलिए ये कंप्लीटली टर्माइट प्रूफ है। और जहां तक एक्चुअल वुड को रेप्लिकेट करने की बात है, इसमें डिजिटल थर्मल प्रिंटिंग आती है जो 100 मीटर तक यूनिक वुडन ग्रेन्स को प्रिंट करते हैं, मतलब 300 फीट तक। इमेजिन करो 300 फीट तक एक्चुअल वुड ग्रेन्स प्रिंट होंगे जो रिपीट नहीं होंगे। तो अगर आप बहुत बड़ी स्पेस भी बना रहे हो तो भी ये आपको एक्चुअल वुड का फील ही देगा। तो अगर आप एक छोटे रूम के बारे में बात कर रहे हो तो सोचो भी नहीं है कितना ज्यादा अच्छा लगेगा। और आप देख रहे हो ये कितना ज्यादा फ्लेक्सिबल है और टूटता भी नहीं है। तो इससे क्या है कि अगर आप कोई कर्व ceiling बना रहे हो, एंगुलर ceiling बना रहे हो, स्लैंटेड रूफ है, वहां भी लगा सकते हो। या फिर अगर आपको कोई बीम हाइड करना है और इसको ऐसा कर्व में या फिर एंगुलर पैटर्न में लगाना है तो भी कर सकते हो, बीम आसानी से हाइड हो जाएगी, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। प्लस इसमें वॉक्स ने स्पेशली वर्क करके एयर वेंटिलेशन सिस्टम बना के पेटेंटेड करवाया हुआ है। उससे क्या होता है, आपका जो टॉप स्लैब है और आपकी false ceiling के बीच की जो गैप है ना, वहां पे मान लो बाथरूम में लगा रहे हो गीजर है, या फिर अपने घर में एयर वेंटिलेशन सिस्टम लगाया है, वहां पे उसका कोई सिस्टम लगा हुआ है, वहां पे एयर वेंटिलेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उससे क्या होता है, हवा उस पर जाते रहेगी, कभी भी वहां पे गर्म हवा एक जगह बंद नहीं रहेगी, वो नहीं होगा तो वो एरिया भी आपका वेंटिलेटेड घर में पूरी तरीके से रहेगा। अब इतनी डिटेल्स में इंटरेस्ट आ ही रहा है तो एक बात और जान लो, पहले जो पॉलीमर पैनल्स आते थे उसमें बस साइड बाय साइड इंटरलॉकिंग ही मिलती थी, बट फ्रंट में इंटरलॉकिंग जॉइनरी नहीं आती थी। उससे क्या होता था, अगर रूम साइज बड़ा है, लाइक बेडरूम बड़ा है, लिविंग रूम बड़ा है और दो पैनल्स को सामने से ज्वाइन करना पड़ रहा है, तो बीच में एक ऐसी पट्टी दिखती थी जो कि बहुत ही ज्यादा गंदी लगती थी और कोई देख के ही बता देता कि भाई ये पीवीसी पैनल्स है, वुडन false ceiling तो नहीं है। इस बॉक्स की पेटेंटेड टेक्नोलॉजी कॉल्ड कॉनिक्स से आपकी पूरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और ये कंप्लीटली wooden ceiling का लुक दे देते हैं बिना कोई वुडन के प्रॉब्लम्स के साथ। ये तो हो गई टेक्निकल डिटेल्स। अब देखते हैं false ceiling design जो ये पॉलीमर प्लैंक्स को यूज करते हुए बने हैं।
अब ये तो देख लीजिए पैनल ceiling में लग के दिखते कैसे हैं, बट आप समझ लो इसको लगाने कैसे हैं और कितना पैसा लगेगा। इसको इंस्टॉल करना बहुत ही सिंपल है और विद इन अ डे ये इंस्टॉल हो जाते हैं बिना कोई धूल धकड़ा। लाइक पीओपी जिप्सम में बहुत धूल होती, गंदगी होती, इनको इंस्टॉल करने में कुछ नहीं होता। जीआई फ्रेमिंग होती है और इनकी कॉर्नर होल्डिंग पट्टी आती है जिसमें प्लैंक रेस्ट करते हैं। अब भाई आ जाते हैं मुद्दे की बात, पैसा कितना लगेगा। इसको बहुत सिंपल से एग्जांपल एक 10 बाय 10 रूम को लेके समझेंगे कि एक 10 बाय 10 के रूम में पूरी में अगर false ceiling करेंगे इस वुडन false ceiling की तो कितना पैसा लगने वाला होगा। तो सबसे पहले अगर मैं real wood की false ceiling करने जाऊंगा, टीक वुड की false ceiling करने जाऊंगा, तो मेरे को 1500 से लेके 2000 रुपए स्क्वायर फीट लगेगा। मतलब 100 स्क्वायर फीट के रूम में लगाऊं तो 1.5 लाख से लेके 2 लाख तक का खर्चा आ सकता है। प्लस इसमें मेंटेनेंस भी कचर कचर और कोई वारंटी की कोई गारंटी नहीं। तो ये इतना बड़ा खर्चा आज के टाइम में कोई नहीं करना चाहता। दूसरा ऑप्शन आ जाता है प्लाईवुड में लैमिनेट या फिर विनियर लगाने का। ये अच्छा तो दिखता है बट इसमें भी 500 से लेके 850 रुपए स्क्वायर फीट तक का खर्चा आ सकता है। डिपेंड्स ऑन कैसा डिजाइन है और कौन सी फिनिश का आप विनियर सेलेक्ट कर रहे हो। महंगा भी जा सकता है बट अगर मैं इसमें भी देखूं तो 100 स्क्वायर फीट में मेरे को लगभग लगभग 50,000 से लेके 85,000 रुपए का खर्चा आ रहा है 100 स्क्वायर फीट के रूम को बनाने में। थर्ड ऑप्शन बॉक्स की ये पॉलीमर प्लैंक्स जो कि 210 रुपए से लेके 260 रुपए स्क्वायर फीट में विद इंस्टॉलेशन एंड जीएसटी आपको मिल जाता है। मतलब 21,000 से लेके 26,000 में पूरा false ceiling का काम हो जाएगा, जो कि अपने प्लाईवुड वाले ऑप्शन से ऑलमोस्ट 1/3 की कॉस्टिंग है और एक्चुअल वुड के बारे में तो बात करने का भी कोई मतलब ही नहीं है। एंड प्लस मजे की बात, इसमें 10 साल की वारंटी भी मिल जाती है प्रोडक्ट में, जो कि कोई भी ऑप्शन में अवेलेबल नहीं है। एंड चौथा ऑप्शन आ जाता है लोकल पीवीसी प्लैंक्स, जो कि आपको 120 रुपए से लेके 150 रुपए स्क्वायर फीट तक पड़ सकते हैं। मतलब 12,000 रुपए से लेके 15,000 रुपए तक लगाने का खर्चा with installation. But of course मैंने इसके कॉन्स आपको बता चुके हैं, जो आप 10-15 हजार रुपए बचाने के चक्कर में उसमें बिल्कुल नहीं जाना चाहेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें कोई भी वारंटी नहीं मिलती और मानो मेरी बात, अगर एक्सटीरियर में लगा लिया तो हर 2-3 साल में बदलते रहना पड़ेगा, तो ऊपर वाले पीवीसी पैनल से भी ये ओवर the run महंगे ही पड़ने वाले हैं। क्योंकि आपने इस वीडियो को यहां तक देखा है तो मैं आपको 3 इंपॉर्टेंट लिंक्स दे रहा हूं और समझा रहा हूं उनको यूज कैसे करना है। तो सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन में जाओगे और वहां पे आपको डिजाइन्स का लिंक मिलेगा जो मैंने पूरी वीडियो में दिखाई है, उसको आप डाउनलोड कर सकते हो। प्लस साथ में पिंटरेस्ट में सिमिलर डिजाइन सर्च करना है तो कौन कौन से कीवर्ड्स आपको सर्च करने हैं वो भी उस लिंक में दिया हुआ है। अगर आप वो कीवर्ड को सर्च करोगे तो सही टाइप के डिजाइन आपको और मिल जाएंगे अपने घर के लिए। दूसरे लिंक पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप वॉक्स की वेबसाइट में उनके कैटलॉग में पहुंच जाओगे, जहां पे आप इनके 7 डिफरेंट शेड्स ऑफ वुडन देख सकते हो, 4 यूनिक कलर के शेड्स देख सकते हो और उनसे कनेक्ट भी कर सकते हो कि लोकल डीलर कौन है आपके एरिया में, क्योंकि 250 से ज्यादा डीलर्स हैं इंडिया में, इनके पैन इंडिया में तो ऑलमोस्ट हर जगह ये अवेलेबल है। तो आप उनसे कनेक्ट कर सकते हो और अपने घर, शॉप, ऑफिस, कोई भी स्पेस बना रहे हो वहां पे ये पैनल्स को यूज कर सकते हो।
और ये तीसरा लिंक है डिटेल ब्लॉग का अबाउट वुडन false ceiling, जो मैंने आप लोगों के लिए लिखा है, जिसमें मैंने मेरे वीडियो में जो भी बताया, कंपैरिजन हो गया, कॉस्ट कैलकुलेटर हो गया, प्लस इस मटेरियल के बारे में डिटेल नॉलेज मैंने लिखी है जो आप यहाँ पे जाके चेक कर सकते हो। ये तीनों लिंक को जरूर देखना इस वीडियो के साथ में, क्योंकि आपके बहुत हेल्प आएगी अपनी वुडन false ceiling कराने की। नॉर्मल gypsum false ceiling सब कराते हैं यार, इस पे ऐसी वुडन false ceiling अपने घर में कराओ और अपने घर को बहुत ज्यादा लैविश बनाओ। और साथ में houme india के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और ये सारी प्लेलिस्ट देख लेना साथ में, क्योंकि और मटेरियल्स के बारे में मैंने इतनी ही डिटेल वीडियो बनाई है जो आपको अपने घर बनाने में, ऑफिस बनाने में, शॉप बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगी। और thank me later for all these video. Tata, bye bye, I will see you in the next video.